आपकी स्क्रीन के ऊपर जो इस समय video प्ले हो रही है, ये video आज से ठीक सात दिन पहले मार्च 19 की है। ये video ब्रिटेन के लंदन में स्थित इंडियन हाई कमीशन के बाहर की है। video में आप साफ देख सकते हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर Khalistani elements Indian high commission के बाहर इकट्ठा हुए हैं एंड भारत की एम्बेसी के ऊपर हमला कर रहे हैं। इस video में आपको एक सिख व्यक्ति साफ तौर पर दिखाई दे रहा होगा, जो इंडियन हाई कमीशन की बालकनी के ऊपर सीधा चढ़ गया था एंड इसने भारत के तिरंगे को नीचे गिरा दिया था। हालांकि इंडियन हाई कमीशन के एक ब्रेव और बोल्ड व्यक्ति ने समय रहते भारत के तिरंगे को सेफली इस व्यक्ति के हाथ लगने से बचा लिया था। अब इस सिख व्यक्ति ने भारत के तिरंगे को जो नीचे गिराया है, ये भी फ्लैग कोड ऑफ India के खिलाफ है। ये तो शुक्र है कि नीचे खड़े खालिस्तानी एलिमेंट्स के हाथ भारत का तिरंगा नहीं लगा, वरना इन सबने तिरंगे को फाड़कर या तो पैरों तले नीचे कुचल दिया होता या फिर जला दिया होता। अब ये जो व्यक्ति इंडियन हाई कमीशन के बालकनी के ऊपर चढ़ गया था, जिसने भारत के तिरंगे को नीचे गिराकर खालिस्तान का झंडा फहराया था, ये बहुत ही आसानी से भारत की सिक्योरिटी एजेंसीज की नजर में चढ़ गया है। इंडियन हाई कमीशन की कंप्लेंट के ऊपर ब्रिटेन की मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने इस व्यक्ति को अगले दिन हिरासत में ले लिया था। खबर निकल कर आ रही है कि इस व्यक्ति का नाम है अवतार सिंह खंडा। ये व्यक्ति भारत का सिटीजन है एंड पिछले कई सालों से ये ब्रिटेन में ही रह रहा था। इसने ब्रिटेन में पॉलिटिकल असाइलम के लिए अप्लाई किया हुआ है और पॉलिटिकल असाइलम के लिए अप्लाई की गई एप्लीकेशन में इसने बताया है कि इसकी जान को भारत में खतरा है, इसलिए इसको ब्रिटेन में शरण दी जाए और ब्रिटेन की नागरिकता दी जाए। खबर निकल कर आ रही है कि अभी भी ब्रिटिश अथॉरिटीज ने इसके रिक्वेस्ट को अप्रूव नहीं किया है एंड ये लीगली अभी भी भारत का ही सिटीजन है। अवतार सिंह खंडा नाम का यह व्यक्ति अभी भी भारत का ही पासपोर्ट कैरी करता है। इसके पिता और चाचा दोनों ही उन्नीस सौ चौरासी के बाद से खालिस्तानी मूवमेंट के साथ जुड़े थे और उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ अट्ठासी में दोनों ही मारे गए थे। इसके साथ ही सिक्योरिटी एजेंसीज ने यह भी पता लगाया कि अवतार सिंह खंडा फेसबुक के जरिए अमृतपाल सिंह के साथ भी कॉन्टैक्ट में था। ये 2014 के बाद अमृतपाल सिंह के कॉन्टैक्ट में आया था। भारत में अमृतपाल सिंह और उसके सपोर्टर्स के ऊपर कार्रवाई के कारण ही Avtar Singh Khanda Indian high commission के बाहर वायलेंस के ऊपर उतर आया था। भारत की तरफ से ब्रिटेन के ऊपर प्रेशर इतना था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को इसके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ी और अवतार सिंह खंडा को अरेस्ट करना पड़ा। लेकिन हम सबको पता है कि ब्रिटेन में इसके ऊपर कोई बड़ा एक्शन कभी नहीं लिया जाएगा। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हवाला देकर इसके ऊपर लगाए गए ऑफेंस ड्रॉप कर दिए जाएंगे एंड जो सेवा पानी इसकी भारत में होगी वो ब्रिटेन की मेट्रोपॉलिटन पुलिस कभी भी नहीं कर पाएगी। ऐसे में भारत सरकार ने अब ब्रिटेन से कहा है कि अवतार सिंह खंडा को अब भारत को ही सौंप दिया जाए। इसकी सेवा पानी भारत की सिक्योरिटी एजेंसीज और भारत की पुलिस खुद ही कर लेगी। रेफरेंस के लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर news 18 के आर्टिकल का स्क्रीनशॉट है, जिसके मुताबिक भारत इंडियन हाई कमीशन के ऊपर अटैक में अरेस्ट किए गए सेपरेटिस्ट व्यक्ति को ब्रिटेन से डिपोर्ट करके भारत वापस भेजने की मांग कर रहा है। अब ये पिछले कल का आर्टिकल है।
एंड खबर निकल कर आ रही है कि भारतीय सरकार ने इंडियन हाई कमीशन के ऊपर हमले के बहत्तर घंटों के अंदर ही ब्रिटिश गवर्नमेंट से अवतार सिंह खंडा को डिपोर्ट करके भारत वापस भेजने की रिक्वेस्ट कर दी थी। अभी ब्रिटेन की तरफ से इसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स आना बाकी है। बताया जा रहा है कि अवतार सिंह खंडा ब्रिटेन में अमृतपाल सिंह का मेन हैंडलर था और भारत के खिलाफ एंटी इंडिया प्रोटेस्ट को करवाने में वहां पर बहुत ही अहम रोल प्ले किया करता था। भारत वापस लाकर अवतार सिंह खंडा के ऊपर इंडियन लॉ के अकॉर्डिंग ही कार्रवाई होगी एंड इसको इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज अच्छे से तिरंगे की रिस्पेक्ट करना सिखाएंगी। अब देखना होगा कि क्या ब्रिटेन भारत की रिक्वेस्ट मानता भी है या फिर नहीं। अगर ब्रिटेन ने अवतार सिंह खंडा को भारत को डिपोर्ट नहीं किया तो माना जा रहा है कि भारत और ब्रिटेन के बीच और भी मतभेद पैदा हो सकते हैं। दो दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि भारत की एम्बेसी के ऊपर हमला करने वाले लोगों की आइडेंटिफिकेशन हो रही है। इनमें से जो भी व्यक्ति भारत का नागरिक होगा, भारत के पासपोर्ट के ऊपर विदेश जाकर खालिस्तानी एक्टिविटीज में शामिल होगा, मोदी सरकार ने ऐसे सभी लोगों के ऊपर कार्रवाई के आदेश भारत की सिक्योरिटी एजेंसीज को दे दिए हैं। इन सब की आइडेंटिफिकेशन होगी एंड डिपोर्ट करके इन सबको भारत वापस लाया जाएगा। खैर, मोदी सरकार खालिस्तानी एलिमेंट्स के साथ जिस तरीके से डील कर रही है, जिस तरीके से इनके ऊपर कार्रवाई कर रही है, क्या आप उससे संतुष्ट हैं? हाँ या फिर नहीं, और भी सख्ती या फिर नरमी बरतनी चाहिए? नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।